कि विल्कम टो और किर्किटाश गार्डन आज मैं आप लोगों को दिखाती हूं मेरे ये क्यारे में लगे हुए रजनी गंधा के फ्लावर तो ये क्यारिया मैंने अपने पहली वेडियो में दिखाई है तो अब देख सकते हैं कि ये कुछ खिले हुए हैं और कुछ कलिया बन रही है जो अभी खिले हुए नहीं है मैं नजदेक से दिखाती हैं अपने लगें को तो ये रहे इसमें खिले हुए हैं और इधर ये उसकी श्टिक तो बन गई है इधर भी श्टिक बन गई है और ये कुछ खिले हुए हैं कुछ खिल रहे हैं और इधर आगे भी दिखाती हैं तो इस तरह से ये श्टिक बन गई है और अभी इसमें भी फूल खिल जाएंगी इधर देख सकते हैं ये रहे श्टिक और खिल रहे हैं तो इसकी मेंटेनस के बारे में मैंने काफी कुछ अपनी वेडियो में छोड़ दिया है पहले जो वेडियो मैंने बनाई है इसके इसमें मैं क्या मैनियूर क्या खाद देती हैं तो आज मैं सिपाप लोगों को ये दिखा रहे हूं फ्रेंज इस तरह से तो अभी इसमें ये मेरी दोनों शाइड लगी हुई है मेरे फ्रॉंट में तो यह मैं एक ही साइड के दिखा रही हूं तो अब देख सकते हैं इसके ताओधे इस तरह से हैं क्यारी की और दिखाती हूं तो यह इसमें तो काफी फॉल खिल गये थे कुछ को मैंने काट दिया हैं और यह अभी एक ही इसमें खेली हुई है श्टिक आई हुई है और इसके अब देख सकते हैं इसके फिर से श्टिक बनेंगे फ्रेंड्स तो मैं फिर से बनाऊँगी पर अभी जितने हैं उसी को मैं बना रही हूं तो देखिए यह श्टिक बन चुकी है और यह आगे अब देख सकते हैं इसको मैं अपने प्रेयर के लिए मैंने इसे तोड़ दिया है फूल को तो मैं जब भी अपने घर में आए प्राथना के लिए हो या पेर जब हम करते हैं तो अपने ही गार्डन से फूल में ले लेती हैं तो इस तरह से आप रजनी गंधा को जिनके पास जग्ये जादा है जमीन पे तो ग्राउंड में भी अप लगा सकते हैं जमीन में लगा तो यह मेरे दोनों दो क्यारी मेने बनाय है मेरे ठॉंट शाइड में तो अभि और एक क्यारी का में दिखाते हमें तो इस तरह से और यह जब दोनों तरफ फूल आ जाते हैं तो काफी अच्छे लगते हैं और इसके सुगंद बिखर जाती है हमारे गार्डन में जब भी हम इहां बैठते हैं तो इसकी सुगन की मजा भी लेते हैं तो फ्रेंज आप लोगों को मेरी ये रजनिगंधा की ट्यूबर रोश की वेडियो कैसे लगी तो लाइक कीजिए, शेर कीजिए, कॉमेंश कीजिए और अच्छी लगी तो सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन को ओल पे क्लिक कर दीजिएगा फ्रेंज ताकि हमारी नई वेडियो अब तक पहुंच सके हप्पी गार्डनिंग फ्रेंज हप्पी गार्डनिंग फ्रेंज